हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला पाव। तो इसके लिए मैंने कुछ सब्जियां ली हैं। यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च बारीक कट करके लिया है, एक मीडियम साइज़ प्याज जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है, एक कैप्सिकम इसको भी बारीक चॉप किया है और एक टमाटर मैंने बारीक चॉप करके लिया है। अब हम गैस के ऊपर एक नॉनस्टिक पैन गरम करने के लिए रखेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। इसी के साथ में हम एक चम्मच बटर भी डालेंगे। यहाँ पे अगर आप चाहें तो सिर्फ बटर से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने दोनों मिक्स करके लिया है। बटर पिघलने के बाद में हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और इसे हम एक से दो मिनट सौटे करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और हम प्याज को थोड़ी देर भून लेंगे। प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाए तब तक ही हम इसे भुनेंगे। करीब दो से तीन मिनट हो गया है और प्याज हमारे भुन चुके हैं, ये थोड़े से ट्रांसलूसेंट भी हो गए। अब हम इसमें डालेंगे लगभग एक छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे भी हम प्याज के साथ में अच्छे से भून लेंगे। लहसुन अदरक का कच्चापन चले जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। यहाँ पे हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट भी भून चुका है प्याज के साथ में। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ शिमला मिर्च और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने मीडियम टू हाई रखा है। आप चाहें तो मीडियम फ्लेम पे भी इसको ऐसे भून सकते हैं। तो यहाँ पे लगभग दो से तीन मिनट हम शिमला मिर्च को भी भून लेंगे। शिमला मिर्च को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, शिमला मिर्च का क्रंच हमको बना के रखना है, इसीलिए हम उसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे। अब हम यहाँ पे टमाटर डालेंगे कटा हुआ और टमाटर को हम एक से दो मिनट मिक्स करके ले लेंगे। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम टू लो करेंगे और इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं नमक डाल रही हूँ, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और एक चम्मच भर के हम पाव भाजी मसाला डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और यहाँ पे इसे थोड़ी देर हम भून लेंगे। टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसको भून लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट हो गया है और हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसे फाइनली गार्निश करेंगे कटे हुए हरे धनिया के साथ में। तो यहाँ पे लगभग एक मुट्ठी भर में कटा हुआ हरा धनिया इसके ऊपर डालूंगी और इसे भी हम मसालों में मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसी पैन में मसा, प्याज के मसालों को एक तरफ कर देंगे। अब हमने जो खाली जगह बनाई है यहाँ पे हम थोड़ा सा बटर डालेंगे और बटर को पिघलने देंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है और यहाँ पे अब हम पाव लेंगे और इस पाव को हम बीच में से कट करेंगे। इसे ऐसे हाफ कर देना है। अब हम बटर को फैला देंगे और इसमें थोड़ा सा प्याज का मसाला भी मिक्स कर लेंगे। अब हम पाव को इसके ऊपर रख के सेक लेंगे। यहाँ पे सबसे पहले पाव को हम एक साइड से सेकेंगे, लगभग तीन से चार मिनट हम इसे सेकेंगे और फिर हम इसको पलट के दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। अब एक बार हमारे पाव दोनों साइड से अच्छे से सिक जाएं तो इसके ऊपर हम जो हमने प्याज और टमाटर का मसाला बनाया है हम इसे लगाएंगे। हम इसे अंदर भी भरेंगे पाव के अंदर और ऊपर से भी इस मसाले को लगाएंगे। ये रेसिपी बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत ही टेस्टी बनती है और ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ये शाम के स्नैक्स के लिए भी आप फटाफट बना सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी आसानी से बना के दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा यम्मी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। यहाँ पे हम पाव को मसाला लगा के चारों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा बटर और डाल सकते हैं। ये हमारा मसाला पाव बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसे प्लेट में निकालूंगी और ये देखिए हमारा मसाला पाव कितना अच्छा दिख रहा है और सच में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। अब हम थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया इसके ऊपर डालेंगे और बारीक सेव डालेंगे इसके ऊपर। आप चाहें तो थोड़ा सा कटा हुआ प्याज और टमाटर भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।